दोस्तों कैसे हैं आप सभी? सभी अच्छा कर रहे होंगे। मैं बताऊं, मैं भी बहुत अच्छा हूं। वीडियो अच्छा लगे तो CKD stock market news channel को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन बटन को प्रेस कर देना। चलिए शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, अभी आज मैं जिस शेयर की बात करने वाला हूँ ये शेयर अडानी ग्रुप का है और अडानी ग्रुप से रिलेटेड अभी तो मैंने ये शेयर को आप केवल एक एग्जांपल के तौर पर लेना अडानी के स्टॉक को। और अल्टीमेटली अगर मैं बात करूँ कि जिस तरीके से अडानी के सारे स्टॉक गिरे, ऑलमोस्ट शेयर्स इनके 60% से ज़्यादा क्रैश हो चुके थे। इसी बीच में आज इस शेयर की बात करेंगे, मार्केट कैप की बात करेंगे तो बयानवे हज़ार दो सौ अट्ठारह करोड़ का इसका टोटल मार्केट कैप है। करंट प्राइस की बात करेंगे तो आठ सौ सत्ताईस रुपये का है। हाई की बात करेंगे चार हज़ार दो सौ उनतालीस का लगाया, लो की बात करेंगे छः सौ तीस रुपये का लो लगाया। अगर वहीं मैं इसके लो से कंपेयर करने की कोशिश करूं तो ये शेयर तीन हज़ार छः सौ नौ रुपये के आसपास, तीन हज़ार छः सौ नौ रुपये के आसपास सस्ता मिल रहा था अपने बावन बीक हाई से। स्टॉक के पीई की बात करेंगे छियासी का पीई है, बुक वैल्यू की बात करेंगे पचानवे का बुक वैल्यू है, return on capital employ, return on equity twenty percent से नीचे है। पर जिस सेक्टर में कंपनी काम करता है उस सेक्टर में ट्वेंटी परसेंट से ऊपर के, ट्वेंटी परसेंट से ऊपर return on capital employ, return on equity को रखना बहुत मुश्किल रहता है। तो फेस वैल्यू की बात करेंगे दस रुपये है, दैट मीन्स की स्प्लिट आने वाले समय में देखने को मिल सकता है। आज जिस कंपनी की मैं चर्चा कर रहा हूँ उसका नाम है adani transmission की बात कर रहा था। Belongs to the Adani group. The company is a private sector power transmission, power को ट्रांसमिट करता है और उसको डिस्ट्रीब्यूट करता है। Company also engaged in the business of establishing, commissioning, setting up, operating and maintaining electric power transmission systems in India. ठीक, अब देखो भारत की ग्रोथ स्टोरी में अडानी से रिलेटेड जब अडानी हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी तब भी मैंने कहा था वीडियो लाके कि भाई पैनिक मत होना, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, अडानी वापस से ऊपर आ जाएगा। और उसके बाद आर आर रवीश और राहुल जी ने थोड़े से कंसर्न खड़ा किया, तो हालांकि फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी फाइनली अभी क्लीन चिट अडानी को दे दी है। तो मैंने पहले ही कहा था कि आप पॉलिटिकल प्रोपेगेंडा से दूर रहना, और जिसने भी पॉलिटिकल प्रोपेगेंडा से जो भी इन्वेस्टर आज दूर रहा, जिसने केवल एक इन्वेस्टर वाली बुद्धि लगाई, ठीक है, वो आज पैसे कमा के लेके जा रहा होगा, चाहे वो अडानी एंटरप्राइज हो, adani transmission हो, अडानी ग्रीन हो, अडानी पोर्ट हो, एसीसी अंबुजा हो, या फिर अडानी एंटरप्राइज या adani power हो। हर सेक्टर में अडानी का देख रहे हैं आप कंटिन्यूसली अपर सर्किट चल रहा है। वो तो अच्छा हुआ कि adani power transmission और, और अडानी ग्रीन इनमें पाँच पाँच परसेंट का सर्किट है। वहीं अडानी विलमार की बात करेंगे दस परसेंट का सर्किट फिल्टर है तो वहाँ दस परसेंट का लगता है। गुरु और अडानी एंटरप्राइज में बीस परसेंट का है, तो देखो सीधा सीधा बीस परसेंट लग रहा है अडानी एंटरप्राइज के अंदर। और देखना हालांकि ये रेस्ट्रिक्शन रहेगा, जैसे अडानी एंटरप्राइज लगता है वो चौबीस सौ के आसपास ही घूमेगा, भले वो तीन हज़ार चला जाए बाद में, लेकिन वापस से अभी चौबीस सौ के आसपास ही घूमेगा। और ये वेट करेंगे सारे अडानी के शेयर्स कब दो हज़ार चौबीस का जो पॉलिटिकल इलेक्शन होगा उस चीज़ का, प्रधानमंत्री को जो इलेक्शन है अपने यहाँ, उस चीज़ का वो वेट करेंगे। और जैसे ही इलेक्शन में अगर सेम गवर्नमेंट दोबारा आई तो अडानी के सारे शेयर यहाँ से जिस रेंज पे खड़े थे वहीं खड़े हो जाएंगे। अब देखिए होता क्या है, adani transmission मैंने क्यों लाया, देखिए आपकी नज़र में अडानी पावर होना चाहिए, क्योंकि जितने भी म्यूचुअल फंड्स कंपनियां हैं बड़ी बड़ी दिग्गज कंपनी, अभी मैं अडानी पावर का भी तेरह दिन पहले वीडियो लाया था तो वहाँ पर मैंने आपसे बताया भी था कि अडानी पावर को आ, मेरा सेट हो गया, बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनियाँ वो अडानी पावर को खरीद रही हैं, उन्होंने अडानी विलमार के अंदर भी स्टेक को इंक्रीज़ किया। तो इसी से रिलेटेड आपका भी कुछ ऐसा ही दिमाग चलना चाहिए, जबकि कंपनी केवल पैनिक की वजह से गिर रहा। अभी भी देखो अडानी केवल पैनिक की वजह से ऊपर चल रहा है। पैनिक क्या हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने क्लीन चिट दे दिया, इन्वेस्टर एकदम से भड़बड़ा के कूद पड़ा और देखो लगातार शेयर ऊपर चल रहा है। और ऐसे क्या होता है, कभी कुछ गलत न्यूज़ आ जाए तो फिर भड़बड़ा के फिर से शेयर नीचे आ जाता है। ठीक, अभी इस बीच में कमा कौन पा रहा है? कमा वो पा रहा है जो पेशेंस के साथ शेयर्स को खरीद रहा है और होल्ड कर रहा है। अगर शेयर गिर रहा है उसको एक्यूमुलेट कर रहा है, अगर शेयर ऊपर जा रहा है तो चुपचाप बैठ के देख रहा है। तो ये एक स्ट्रेटेजी अडानी के शेयर्स पे ये हमेशा चलती रहेगी। मेरे मित्रों, आप हमेशा खरीदते रहोगे, बेचते रहोगे, हाथ में कुछ नहीं आने वाला। केवल आप एक बात याद रखना, हमेशा stockmarket के अंदर कंपनी के ऊपर भरोसा करो। अगर अडानी आपको कंपनी अच्छी नहीं लगती तो एक बार अडानी के इंटरव्यूज सुन लो। अगर आपको ये लगता है कि ये जेन्युइन बंदा है तो डेफिनेटली डेफिनेटली आप अडानी के साथ रहो। आपको किसी थर्ड पार्टी के रूमर्स की वजह से अपना लॉस नहीं करवाना चाहिए, क्योंकि देखो होगा क्या, प्रोपेगेंडा के अंदर पैसा आपका खोता है, इस वजह से मैं कहना चाहूँगा। ठीक है, तो adani transmission से रिलेटेड अगर मैं बात करूँ तो अडानी पावर तो बहुत अच्छा चल रहा है। और वहीं देखिए एन टी पी सी देखिए नौ का पी ई है, पावर ग्रिड दस का पी, अडानी ग्रीन एक सौ पैंतीस का, अडानी पावर आठ का। और adani transmission फिलहाल जिस हिसाब से करेक्ट हुआ उसके हिसाब से इसका पीई करेक्ट हो गया, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। वहीं adani transmission अगर साढ़े छः सौ के आसपास मिल जाए तो बहुत बढ़िया, पर ऐसा लगता नहीं है कि अब वापस से अडानी जो ट्रांसमिशन है ये ग्यारह सौ पंद्रह सौ के आसपास आसानी से चला जाएगा। वो क्यों, रीज़न सिंपल है इसका, ये समझ लो कि अब जैसे कोई बंदा अगर एवरेस्ट पर्वत पे चढ़ आया हो तो आप इतना तो मान ही सकते हो कि वो छोटे मोटे पहाड़ तो चढ़ ही लेगा। और अब अडानी पावर में ऐसा क्या है, अडानी पावर साढ़े चार सौ तक गया था, चार सौ बीस चार सौ तेईस के आसपास अडानी पावर गया, उसके बाद वो गिरा, ठीक, उसके बाद गिर के अभी दो सौ सैंतालीस खड़ा है। पर ये अडानी जो ट्रांसमिशन है ये साढ़े चार हज़ार तक गया है गुरु, ये ऐसा लगता है जैसे एक एवरेस्ट पर्वत पे चढ़ के आया है। तो इस अगर ये शेयर adani transmission एवरेस्ट पर्वत पे चढ़ के आया है तो इसका मतलब ये वापस से भी चढ़ सकता है, तो इस वजह से ये चार साढ़े चार हज़ार वापस जा सकता है। ये केवल एक मेरा प्रेडिक्शन है। फिर भी किसी भी शेयर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने से पहले अपने प्रॉस एंड कॉन्स जरूर चेक कर लेना। केवल यहाँ पर मैं एक एजुकेशन के लिए पर्पज़ से वीडियो लेकर के आता हूँ कि कहीं आप मार्ग से भटक ना जाएं, बस ये चीज़ें हैं। और इससे अगर मेरे इस एजुकेशनल वीडियो से जब आप चैनल सब्सक्राइब करते हो तो काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। मेरे मित्रों, आप अपने चैनल सब्सक्राइब करते रहिए। एक दो हज़ार सब्सक्राइबर का एक मिशन चल रहा है, जो कि केवल आपके एक सब्सक्राइब बटन पर आप दान मान सकते हो, आप इसको गुरु दक्षिणा बोल सकते हो, कुछ भी आप बोल सकते हो। और चैनल सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, काफ़ी मोटिवेशन भी मिलता है इस चीज़ से।
और अगर मैं सेल्स की बात करूँगा तो सेल्स देखो बढ़िया आ रही है यार। दिसंबर 2022 में भी सेल्स अच्छा आया, हालांकि इसके अभी मार्च 2023 के रिजल्ट्स अभी इसके अपडेट नहीं हुए हैं, जैसे ही अपडेट हो जाएंगे मैं फिर से लेकर के आऊँगा। फिलहाल अगर मैं सेल्स की बात करूँ जून, सितंबर और दिसंबर में तीन हज़ार एक सौ बत्तीस करोड़, तीन हज़ार दो सौ इक्यावन करोड़, तीन हज़ार पाँच सौ बावन करोड़। खर्चे की बात कर लेते हैं यहाँ से दो हज़ार चार सौ उनसठ करोड़, दो हज़ार अट्ठासी और दो हज़ार अट्ठासी, दो हज़ार अट्ठासी और दो हज़ार चौहत्तर करोड़ का। खर्चे में भी ठीक ठाक कम वो रहा, कंट्रोल रहा कंपनी का। मटेरियल कॉस्ट की बात करेंगे सात परसेंट के आसपास है, एम्प्लॉय कॉस्ट छः परसेंट के आसपास है। कंपनी को मार्जिन बढ़िया मिलते होंगे। और देखो प्रॉफिट भी धमाकेदार आया था दिसंबर क्वार्टर में एक सौ चौरानवे करोड़ से सीधा सीधे चार सौ अठहत्तर करोड़ का। उसके बाद ईपीएस जो है वन पॉइंट एट फाइव से सीधा सीधा फोर पॉइंट टू सिक्स का ईपीएस इनका रहा, अर्निंग पर शेयर। इसके साथ साथ अगर मार्च इक्कीस मार्च बाईस के रिजल्ट्स की कंपेयर करने की कोशिश करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे दिसंबर क्वार्टर में तो इन्होंने बीट किया। अगर मैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे सेल्स की बात करूंगा नौ हज़ार नौ सौ छब्बीस करोड़ और ग्यारह हज़ार दो सौ अट्ठावन करोड़। अभी यहाँ पे जो मार्च दो हज़ार तेईस में जब रिजल्ट्स अपडेट हो जाएंगे तो एक तो क्वार्टरली रिजल्ट्स आएंगे, एक ईयरली रिजल्ट्स आएंगे। अगर दोनों को बीट किया तो शेयर यहाँ से भाई वापस से ये मान के चलना अठारह सौ उन्नीस सौ के आसपास डेफिनेटली चला जाएगा। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर इसके रिजल्ट्स की बात करेंगे तो ख़राब रहे मार्च दो हज़ार बाईस में, पर उसके बाद ही शेयर तो चलना शुरू हो गया, ग्यारह का ईपीएस था, दस का ईपीएस हो गया। अभी ऐसा लगता है जैसे बीट करेगा रिजल्ट ये, है ना। और सितंबर दो हज़ार बाईस तक की बैलेंस शीट की अगर बात करें तो शेयर कैपिटल ग्यारह सौ पंद्रह करोड़ की है, जो कि इंक्रीज रिजर्व्स की बात करेंगे नौ हज़ार पाँच सौ बीस करोड़ के चल रहे हैं। बोरोविंग्स की बात करेंगे, बोरोविंग्स तो वैसे भी थोड़ा सा कंसर्न रहा है और उस कंसर्न ने भी अगर adani transmission की बात करेंगे तो बोरोविंग्स यहाँ पे ठीक ठाक हैं, तीस हज़ार करोड़ के आसपास का लॉन्ग टर्म बोरोविंग है। पर इतना यार बयालीस हज़ार बयानवे हज़ार करोड़ की तो मार्केट कैप है, इतना भी कंसर्न नहीं है कि शेयर को तोड़ ताड़ के इतना चार हज़ार से सीधे पटक दो आके यहाँ पे आठ सौ रुपये, इतना भी बड़ा कंसर्न है नहीं, ठीक है ना। उसके बाद पचहत्तर करोड़ का निगेटिव कैश फ्लो था, अभी मार्च में मुझे ऐसा लगता है पॉजिटिव कैश फ्लो आ जाना चाहिए, बाकी देखते हैं क्या है। डेटर डेज भी इन्होंने कम कर लिए, तो इस क्वार्टर में जो ये आएगा ना ईयर ऑन ईयर बेसिस पर रिजल्ट, इसका पॉजिटिव कैश फ्लो आना चाहिए। प्रोमोटर्स की होल्डिंग्स की बात करेंगे तो मार्च दो हज़ार तेईस में प्रोमोटर्स ने थोड़ी सी होल्डिंग्स अपनी कम कर ली है, जो कि करना भी चाहिए यार इनको। और वही तीन परसेंट के आसपास प्रोमोटर जहां seventy four point one nine percent own करके चलते थे, seventy one point six four percent promoter own करके चल रहे हैं, ठीक है, अच्छा हुआ। एफ आई आई की बात करेंगे उन्नीस से इक्कीस एफ आई आई बढ़ गए कंपनी के अंदर, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। डी I I भी कंपनी के अंदर बढ़ते हुए देखने को मिले और थोड़ा सा पब्लिक भी इंटेलिजेंट है, पब्लिक ने भी कंपनी के अंदर खूब पेल के खरीदारी करी है। मुझे ऐसा लगता है पब्लिक ने यहीं खरीदारी करी होगी साढ़े छः सौ रुपये के आसपास, या ये लोग वो बढ़ गए होंगे जो साढ़े चार चार साढ़े चार हज़ार रुपये लेके बैठे होंगे, वो नीचे से फिर उन्होंने एक्यूमुलेशन करने की चेष्टा करी होगी इस क्वार्टर में, जो कि अच्छा अपमूव रहा होगा। मेरे मित्रों ऑल इन ऑल देखेंगे तो रिजल्ट्स अच्छे थे दिसंबर क्वार्टर तक, और बाकी अभी मार्च क्वार्टर के रिजल्ट्स जैसे ही अपडेट हो जाएंगे मैं आपके लिए फिर से वीडियो लेके आऊँगा। और अडानी, आज मैंने केवल ट्रांसमिशन की बात करी, तो अभी इससे रिलेटेड अगर मैं आपसे बात कहूँ कि adani transmission हो, adani power हो, अडानी एंटरप्राइज हो, अडानी विलमार हो, एसीसी हो, अंबुजा हो, गुरु बम्पर रिटर्न देंगे। अगर आप अपने लिए यहाँ से कुछ निकाल के ला सकते हो तो डेफिनेटली आपको जाना चाहिए। और फिर भी किसी भी म्यूचुअल फंड स्टॉक में और अडानी एंड जो के अडानी के जो स्टॉक हैं काफ़ी सारे बहुत बड़ा रिस्क और जोखिम भरा होता है। तो कृपया जोखिम और रिस्क बहुत सोच समझ के लगाना, केवल वही पैसे को लगाना जो इनफैक्ट आप ये मान के चलना बिल्कुल स्क्रैप है वो पैसा इस तरीके से। क्योंकि अडानी में कल को क्या होगा, यहाँ ज़िंदगी एक पल है सुहाना, है ना, ऐसी कुछ गाना है ना, यहाँ कल क्या हो किसने जाना, यहाँ कल क्या हो अडानी ने जाना। आप बोल सकते हो कि कल अडानी के अंदर क्या होगा किसी को नहीं पता। तो कृपया अगर रोलर कोस्टर को अगर आप झेल पाएँ तभी अडानी के शेयर्स में एंट्री करना। कमज़ोर दिल वालों के लिए अडानी एंटर अडानी के शेयर्स हैं ही नहीं। तो अगर आपका दिल मजबूत है तो अडानी आपका है। मेरे मित्रों, कल फिर आपके साथ मिलेंगे सेम टाइम सेम चैनल। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।